मुंबई वर्सेस दिल्ली का मैच खेला जाएगा। ये मैच दिल्ली में खेला जाएगा और दिल्ली में जब मैच होता है, आप सभी को पता है कि दिल्ली का जो प्लेयर था अक्षर पटेल, कितना खतरनाक परफॉर्मेंस किया था, आप सभी को याद होगा। मैंने डायरेक्ट बोला था कि अक्षर पटेल को अपने टीमों में कैप्टन बना के जाना, और आज के मैच में भी अक्षर पटेल खेलेगा। तो आज का मैच क्या रहने वाला है सब कुछ आपको बताएंगे। मुंबई वर्सेस दिल्ली का मैच खेला जाएगा।
Thank you Kumar भाई, आपके तरफ से हमको गिववे मिला हुआ है। ये देखिए आपका ये लोगो है, ये गिववे हुआ। Thank you, इतना तबाही वाला जो आप Prediction देते हैं, साथ में गिववे देते हैं, हम बहुत खुश हुए। और भाइयों आप लोग जाइए कुमार भाई का वीडियो देखिए जो तबाही वाला होता है, और साथ में गिववे भी देते हैं, जो काफ़ी ख़तरनाक इनका Prediction होता है। आपको जीएल जीतने से कोई नहीं रोक सकता इनका Prediction अगर आप देख लिए अच्छा से तो, और साथ में गिववे भी जीत सकते हैं। ये ओरिजिनल बोट का है, ये देखिए उनका लोगो के साथ आया हुआ है कुरियर के साथ। Thank you, thank you Kumar भाई।
हाँ, कल के मैच के बारे में बताते हैं। तो कल का अगर देखोगे ना, मेरा Prediction बहुत अच्छा गया, लेकिन मेरा टीम बहुत ही बेकार था। मैं कल स्मॉल लीग में बहुत ज़्यादा हारा हूँ, बहुत ही लॉस हुआ है मेरा कल स्मॉल लीग में। क्यों? क्योंकि मैंने क्लियरली कल कोई भी प्लेयर के बारे में फ्लॉप नहीं बताया था। मुझे पता था कि कल सारे प्लेयर चलेगा, और जहाँ तक कि एक प्रभसिमरन सिंह के बारे में भी बताया था कि प्रभसिमरन भी परफॉर्मेंस करके देगा। बट पता है प्रॉब्लम कहाँ था? प्रॉब्लम था कि मुझे लगा कि कोलकाता ये मैच जीतेगा, और कोलकाता ने रन भी बनाया, 260 रन बनाया, लेकिन पंजाब इतना अच्छा खेल जाएगा कि कोलकाता के एक भी बॉलर विकेट नहीं लेगा, ये कभी नहीं सोचा था। क्योंकि मेरे टीम में वरुण चक्रवर्ती और हर्षित राणा था, जो कि दोनों प्लेयर फ्लॉप गया, वरुण चक्रवर्ती और हर्षित राणा। अगर कोलकाता का वरुण चक्रवर्ती और हर्षित राणा ये दोनों विकेट ले लेता ना, तो भाई साहब फिर वन साइडेड था, वन साइडेड विन करते। तो कल एकदम अनएक्सपेक्टेड मैच था। मतलब देखो, मैं क्लियरली बोला था कि शॉर्ट बाउंड्री है, रन यहाँ पे अच्छा खासा बनेगा, लेकिन ये मुझे नहीं पता था कि पंजाब इतना अच्छा खेल जाएगा। क्योंकि देखो, मेरा जो Prediction था कि कोलकाता जीतेगा, सिंपल सी बात है। मैंने मैं देखो जो Prediction दिया हूँ वही मैं बताऊंगा। मेरा सिंपल Prediction था कि कोलकाता जीतेगा, कोल और अगर कोलकाता जीतता तो हमारा टीम वन साइडेड जाता। बट वही बात है, हम कोलकाता के बॉलर को रखे थे, तो कोलकाता बुक के बॉलर ने परफॉर्मेंस नहीं किया। जब कोलकाता के बॉलर ने परफॉर्मेंस नहीं किया तो हम कहाँ से जीतेंगे। तो कल तो हमारा भाई लॉस गया है, और स्मॉल लीग भी लॉस गया, ग्रैंड लीग भी अगर देखोगे मैं ग्यारह टीम बनाया था, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया, सवा सौ रुपया लगाया था, सवा लाख रुपया सॉरी सवा लाख लगाया था ड्रीम पे, ग्रैंड लीग पे, जो कि मेरे ओनली तीन तीस हज़ार रिटर्न आए, सत्तर हज़ार लॉस हुए वहाँ पे। स्मॉल लीग तो जितने लगाए थे सारे के सारे लॉस था। कोई बात नहीं यार, इतने दिन बैक टू बैक विन कराने के बाद एक दिन लॉस होता है, चलता है। आज डबल हेडर मैच है, दोनों मैचों में धमाका करके जैकपॉट विनिंग कर लेंगे, क्योंकि ये मैच दिल्ली और मुंबई का खेला जाएगा। और आप सभी को पता है कि जब भी मुंबई और दिल्ली का मैच होता है तो आपका भाई किस लेवल का Prediction देता है और किस लेवल का आपको विनिंग कराता है। तो होप छोड़ते हैं कल की बात, कल का हमारा मैच अच्छा नहीं गया तो कोई बात नहीं।
जो है हॉनेस्टली बात करता हूँ भाई, ईमानदारी से बात करता हूँ। अच्छा नहीं गया तो नहीं गया भाई, हर दिन जिता रहा हूँ ना, एक दिन खराब गया तो क्या ही हो जाएगा, कुछ नहीं होगा यार, हम भगवान तो नहीं है ना, तो एक दिन चलता है। तो कल का Prediction अगर देखोगे ना, सिर्फ एक ही Prediction अच्छा गया प्रभसिमरन सिंह का, बाकी बाकी अगर देखोगे तो कल अगर देखोगे तो वही बात है, वरुण चक्रवर्ती नहीं चला, जिसका Prediction मैं दिया था कि वरुण चक्रवर्ती पक्का भी कर लेगा, नहीं लिया। कोई किसी ने नहीं सोचा था कि भाई साहब 260 रन को भी चेज किया जा सकता है। इस बार 2024 में ऐसे मैचेस हो रहा है ना जो कि एक रिकॉर्ड बना रहा है, एक अलग ही लेवल का रिकॉर्ड बना रहा है। तो आज का मैच खेला जाएगा मुंबई वर्सेस दिल्ली के बीच में, और यहाँ पे ना आपको जैकपॉट मारना है साथ कर कैप्टन बना के। कैप्टन किसको बनाना है ये सबसे इंपॉर्टेंट वाली बात है। कैप्टन किसको बनाना है, कौन सी रिस्की प्लेयर को अपनी टीम में लेके चलना है, ध्यान से समझना। अगर एक एक चीज को ध्यान से समझोगे ना, आपको स्मॉल लीग तो आप जीतोगे जीतोगे, ग्रैंड लीग जीतने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। और आज हम लोग धमाका करेंगे, दोनों मैचों में करेंगे, फर्स्ट मैच में भी या सेकंड मैच में भी। लाइव में कितना बजे आता हूं, तो आज दिन में मैच है तो मैं आ जाऊंगा डेढ़ बजे लाइव, एक बज के तीस मिनट पे लाइव आ जाऊंगा, आप लोग रेडी रहना, ठीक है। वहां पे टॉस अपडेट भी बताऊंगा और ग्रैंड लीग के बारे में, ग्रैंड लीग का पिक के बारे में बताऊंगा, जो भी सवाल जवाब करोगे वो भी बताऊंगा। बाकी देखो, आप हमारे अगर Telegram से नहीं जुड़े हो ना तो Telegram से जुड़ जाओ और एक लाइक बटन दबा दो। सबसे पहले लाइक कर देना। और Telegram से जुड़ने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि Telegram पे हम आपको पिच रिपोर्ट देते हैं, प्लेइंग इलेवन देते हैं, स्मॉल लीग टीम देते हैं, ग्रैंड लीग टीम देते हैं, इंपैक्ट प्लेयर में कौन खेलेगा सब कुछ बताता हूँ, free of cost small league team देता हूँ। Telegram का लिंक इसी वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा। इस वीडियो के आप पहले कमेंट में जाओगे ना, आपको Telegram का लिंक पिन करके दे दूंगा, जैसे क्लिक करोगे डायरेक्ट हमारे Telegram पे पहुंच जाओगे। वरना अगर बाय द वे लिंक का वर्क ना करे तो आप सर्च भी कर सकते हो। Telegram ऐप पे जाना, आप सर्च करना, कुछ नहीं लिखना है, आपको सीधा लिखना है at the rate K U M A R five zero eight T F C. जब आप ये लिखोगे ना तो आपको दो लाख चौरासी हजार का Telegram चैनल दिखाई देगा, टू टू एटी फोर का Telegram चैनल दिखाई देगा, उसमें जाके आप ज्वाइन हो जाना। जब आईपीएल स्टार्ट हुआ था तब था 157 के, अब सोचो कितने लोग अभी तक ज्वाइन हो चुका है Telegram पे। तो क्यों देर कर रहे हो, Telegram पे जाओ, जाके ज्वाइन करो। स्कैन भी कर सकते हो, अगर आप अपने फ़ोन से स्कैन करना चाहते हो स्कैन करके भी ज्वाइन कर सकते हो, सर्च करके भी ज्वाइन ज्वाइन कर सकते हो। सर्च आपको करना है Kumar508TFC, और वरना बिना स्पेस डाले हुए सर्च करना, वरना सबसे इजी तरीका है वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में Telegram का लिंक पिन करके दे दूंगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। आज का लाइक का टारगेट है तीस हज़ार, ठीक है। होप आप लोग तीस हज़ार लाइक कंप्लीट कर दोगे। तीस हज़ार ही रखते हैं टारगेट, चालीस कुछ ज़्यादा हो गया था, तीस हज़ार का लाइक का टारगेट रखते हैं। देखते हैं आप लोग कितना लाइक करते हो, कितना हमसे प्यार करते हो, कितना आप सपोर्ट करते हो, ठीक है। जीतने के बाद तो हमेशा सपोर्ट करते करते हो, एक बार हारने पे भी देखते हैं कितना सपोर्ट करते हो। देखो बोट का स्मार्ट और बोट का एयर ड्रॉप मिल रहा है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ आपको एक कमेंट करना पड़ेगा, बस एक कमेंट करने का आपको बोट का स्मार्ट वॉच, बोट का एयर ड्रॉप मिल रहा है। तो जाओ फटाफट वीडियो को पॉज करके, वीडियो को पॉज अगर नहीं भी कर रहे हो नीचे कमेंट करो, एक हाय हेलो कुछ भी लिखो, एक कमेंट जरूर करना। अगर आप कमेंट करते हो तो आप हमारे इस वीडियो का विनर बनते हो, गिव ए विनर, जो कि आपका फोटो इस तरह दिखाई दे सकता है मेरे वीडियो में। ऐसे अगर आप भेजोगे तो आपका पिक्चर दिखाई देगा। कल के वीडियो का विनर आप देखो, जो भाई ने प्यारा प्यारा कमेंट करा है वो भाई यहाँ पे विनर बने हैं। काफ़ी लोग विनर बन चुका है। आप देखो तो कितने भाई लोग बने, देखो यूजर करके है, भावेश पटेल है, इतने लोग, अक्षय करके कोई बंदा है, शरीफ बंदा है, नामी शरीफ बंदा है। तो कितना बंदा भाई साहब, आप किसी भाई साहब आप किसी और का वीडियो देखना बंद कर दिया, जब से आपकी वीडियो देखी है आप जो बोलते हो हंड्रेड परसेंट सही होता, दिल से शुक्रिया आपको, हमारे लिए इतनी मेहनत करते हो। इस इस कमेंट पे तीस लोग लाइक किया, तीस लोग लाइक किया, तो इसको मैंने विनर बना दिया। भाई साहब जब इतना प्यारा कमेंट किया, पूरा दुनिया इसको लाइक कर रहा है, तो हमें विनर बनाने में क्या जा रहा है। तो भाई साहब आप लोग भी कमेंट करो, एक प्यारा प्यारा कमेंट करो और विनर बन जाओ। आपको मिलेगा बोट का स्मार्ट वॉच, बोट का एयरडॉप, जो कि मैं खुद पहना हूँ। भाई साहब वर्क भी कर रहा है, देखो मॉर्निंग में वीडियो शूट कर रहा हूँ, खुद पहना हूँ, वर्क कर रहा है, बहुत प्यारा सा वॉच है, ले जाओ कमेंट करके। जानते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो आपको बता दूं इस पिच पे क्या होता है। पिछले बार क्या हुआ था इस पिच पे, देखो स्पिनर ने अच्छा खासा यहाँ पे विकेट लिए थे। तो यहाँ पे पिच पे आपको बता दूं क्या होता है। यहाँ पे आपको बता दूं बैट्समैन यहाँ पे अच्छे खासे इंजॉय करते हैं। मैंने देखा जो दिल्ली का पिच है ना, वहाँ पे बैट्समैन बहुत अच्छा इंजॉय करते हैं। बैट्समैन यहाँ पे इंजॉय करते हैं, अच्छे खासे रन बनाते हैं, तगड़ा रन बनते हुए दिखाई देगा। खास करके एमआई का मैच है आज, मुंबई इंडियंस का मैच है। अगर मुंबई इंडियंस पहले बैटिंग किया ना तो आज 250 प्लस भी रन बनते हुए दिखाई दे सकता है। अब तो 250 नॉर्मल हो गया भाई, 250 नॉर्मल हो गया तो, लेकिन फिर भी एवरेज जो रन हम मानते हैं यहाँ पे 180 मानते हैं, एवरेज रन यहाँ पे बनते हुए दिखाई देगा। तो मतलब अपनी टीम में बैट्समैन को सबसे पहले प्रेफरेंस करना। बैट्समैन, कल भी मैं यही चीज़ बता रहा था, कल अगर आपने मेरा पिच रिपोर्ट समझा होगा, मैं क्लियरली सबसे पहले क्या बोला था, बैट्समैन को अपनी टीम में जितना हो सके उतना भर लेना बैट्समैन, फिर अपने टीम में बॉलर्स रखना। बोला था या नहीं बोला था? अरे नहीं बिलीव है तो जाके कल का वीडियो देख लो भाई साहब, जाके देखो, सेम यही बात बोला था। तो बैट्समैन को अपनी टीम में ले लेना, जितना हो सके बैट्समैन को अपनी टीम में लेना। और दो नंबर पे स्पिनर, यहाँ पे स्पिनर्स गेम में ज़्यादा रहता है, तो दो नंबर पे अपने टीम में स्पिनर को, को रखना, ठीक है। स्पिनर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा दो नंबर पे। उसके बाद थर्ड पोजीशन पे आप पेसर्स को रखना। तो पहले बैट्समैन को रखना, फिर स्पिनर, फिर पेसर्स। स्पिनर में जैसे ऑलराउंडर, जैसे अक्षर पटेल आज के मैच में इंपॉर्टेंट होगा, कुलदीप यादव इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। मुंबई की तरफ से अगर पीयूष चावला खेला, ठीक है, तो वो इंपॉर्टेंट होगा। बा, बाकी बैटिंग सेक्शन में आज रोहित शर्मा, स्काई, सूर्यकुमार यादव, ईशान किशन, तिलक वर्मा, ये सब इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है।
स्कोरिंग पैटर्न देखते हैं, यहाँ पे जो रन बनता है 170 से लेके 190 के बीच में सबसे ज्यादा रन बनता है इस पिच पे। अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली बहुत ही खूबसूरत ग्राउंड है। चार मैच का रिकॉर्ड देखते हैं, चार मैच का रिकॉर्ड क्या है वो समझते हैं। देखो अभी जो रिसेंटली मैच खेला गया था दिल्ली कैपिटल वर्सेस गुजरात के साथ, जिसमें कि 224 रन का पारी खेला था दिल्ली कैपिटल, गुजरात ने 220 रन का पारी खेला था। तो ये यहाँ मैच गुजरात हार गया था, ठीक है। और मैंने क्लियरली बोला था कि दिल्ली के पिच पे दिल्ली को हराना बहुत मुश्किल बात है। तो अब लेकिन आज एमआई के साथ मैच है तो एमआई जीतेगा, ठीक है, मैं पहले बता दे रहा हूं एमआई जीतेगा। जहां पे दिल्ली का विकेट ज्यादा नहीं गिरा था लेकिन गुजरात का ज्यादा विकेट गिरा था। अगर देखोगे कितना टोटल विकेट गिरा है, बारह विकेट, बारह विकेट गिरा है। कोने में लिखता हूं क्योंकि आपको और, और समझाऊंगा ना इसमें। तो बारह विकेट गिरा था, ठीक है, बारह विकेट गिरा है, जिसमें फास्ट बॉलर ने पांच विकेट लिया है, स्पिनर ने लिया है सात विकेट। तो देखो स्पिनर को ज्यादा विकेट मिला है। उसके बाद बीस अप्रैल 2024 को हैदराबाद वर्सेस दिल्ली के साथ मैच खेला गया था, इसमें दो सौ छियासठ रन का पारी खेला गया था हैदराबाद, दो सौ छियासठ बना था, सात विकेट गिरा था। दिल्ली कैपिटल ऑल आउट हो गया था, जिसमें अगर देखोगे आठ विकेट लिया था फास्ट बॉलर ने, लेकिन स्पिनर को भी आठ विकेट मिला। तो कहीं ना कहीं स्पिनर को यहाँ पे अच्छा खासा विकेट मिलता, सोलह विकेट टोटल गिरा था, सोलह विकेट, सत्रह विकेट गिरा था, मतलब एक रन आउट भी हुआ था, सत्रह विकेट लिख देता हूं, सत्रह विकेट गिरा था। उसके बाद यहाँ बीस मई 2023 को पिछले साल खेला गया था चेन्नई वर्सेस दिल्ली के साथ, ये यहाँ पे चेन्नई ने दो सौ तेईस रन का पारी खेला था। यहाँ पे भी स्पिनर देखोगे तीन विकेट और फास्ट बॉलर ने लिया था नौ विकेट। यहाँ पे फास्ट बॉलर का ज्यादा बोलबाला है, तो देखोगे नौ और तीन कितना होता है, बारह विकेट, बारह विकेट गिरा है। अब यहाँ पे अगर देखोगे तेरह मई 2023 को पंजाब किंग्स वर्सेस दिल्ली कैपिटल के साथ मैच खेला गया था, यहाँ पे फास्ट बॉलर ने पांच विकेट लिया था, स्पिनर ने लिया था नौ विकेट। तो कहीं ना कहीं स्पिनर हमेशा ज्यादा विकेट लिया है, तो नौ और पांच कितना होता है, चौदह विकेट, चौदह विकेट। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान दो, टोटल दोनों टीमों की तरफ से कितना विकेट गिरता है, बीस विकेट, बीस विकेट गिरता है ना, दस एक टीम की तरफ से दस, एक टीम की तरफ से दस, टोटल बीस विकेट गिरता है। तो बारह, बारह, सत्रह और चौदह, इसको अगर आप एवरेज मानते हो, कितना मानते हो एवरेज? वैसे भी आज मुंबई का मैच टीम है तो मुंबई का तो ज्यादा विकेट नहीं गिरेगा, लेकिन दिल्ली का गिरेगा, तो कहीं ना कहीं आप तेरह मान लो, तेरह विकेट एवरेज मान लो, तेरह विकेट अगर आप एवरेज मान रहे हो तो मतलब सात, सात लोगों को विकेट नहीं मिलेगा, मतलब बीस में से तेरह घटा देता है तो कितना बचता है, सात बचता है, सात लोग, सात लोग का विकेट नहीं गिरेगा, ठीक है, समझ गए आप बात। तो कहीं ना कहीं बैटिंग आज ठीक ठाक आज भी देखने को मिलेगा, इससे ये आइडिया लगा लो बैटिंग ठीक ठाक देखने को मिलेगा, और बॉलर्स भी यहाँ पे थोड़ा सा विकेट लेके देते हैं। यही चीज मैं कल भी बोला था आपको, कोलकाता वेन्यू के वेन्यू में भी यही चीज बोला था। एवरेज मैंने कितना निकाला था वहां पे भी बारह कुछ निकाला था, बारह। तो मैंने बोला था ना कि भाई साहब यहाँ पे आठ विकेट बचता है तो कहीं ना कहीं मतलब आठ या सात ऐसे कुछ बोला था, विकेट बचता है मतलब यहाँ पे बैट्समैन इंपॉर्टेंट होगा, तो यहाँ पे भी बैट्समैन इंपॉर्टेंट रहेगा। पेसर्स यहाँ पे सत्ताईस विकेट लिए, स्पिनर ने भी सत्ताईस विकेट लिया, यहाँ पे स्पिनर गेम में रहता है। तो फर्स्ट इनिंग के मुताबिक यहाँ पे सेकंड इनिंग में ज़्यादा विकेट गिरता है, फर्स्ट इनिंग में रन ज़्यादा बनता है, सेकंड इनिंग में यहाँ पे विकेट ज़्यादा गिरता है, याद रखना। तो यहाँ पे जो बैटिंग फर्स्ट करेगा वो टीम यहाँ पे जीतने का ज़्यादा चांस रखता है।
ये चीज आप आइडिया लगा लो, बैटिंग फर्स्ट करने वाला यहाँ पे ज्यादा मैच जीतता है, ये याद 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 रखना ये वाला बात, ठीक है। ये वाला बात हम बोले थे आरसीबी वाले मैच में, आरसीबी वर्सेस हैदराबाद का जब मैच था तब यही बात बोला था। भाई साहब Telegram विजिट कर लो, Telegram का लिंक फर्स्ट कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा, जहाँ पे खतरनाक हम आपको Prediction भी देते हैं, team free of cost team देते हैं। और इसी बात पे एक लाइक बनता है, एक लाइक कर देना, तीस हजार का लाइक का टारगेट रखा हूं। हेड टू हेड मैच की बात करते हैं। अगर हेड टू हेड देखोगे Mumbai Indians versus Delhi Capital के साथ मैच खेला गया था, जिसमें कि एमआई ने दो सौ चौंतीस रन का पारी खेला था, पांच विकेट गिरा था एमआई का। वहीं दिल्ली कैपिटल देखोगे दो सौ पांच रन का पारी खेला था, आठ विकेट गिरा था दिल्ली कैपिटल का, ठीक है। अब देखो एमआई का विकेट कम गिरता है, एमआई का विकेट कम गिरता है। ये मैच खेला खेला गया था मुंबई में वानखेड़े स्टेडियम में, जिसमें रोहित शर्मा 49, ईशान किशन 42, हार्दिक पांड्या 39, टिम डेविड 45 और 39 रमारियो शेफर्ड ने बनाए थे। विकेट की बात करते हैं, कॉटजी ने चार विकेट लिया था, बुमराह ने दो विकेट लिया था। आज भी कॉटजी इंपॉर्टेंट होगा, ये याद रखना, ठीक है, ट्रम्प कार्ड प्लेयर होगा। इधर से पृथ्वी शॉ छियासठ रन का पारी खेला था, अभिषेक पोरेल 41 और स्टब्स 71 रन का पारी खेला था। नॉर्किया ने दो विकेट लिया था और अक्षर पटेल ने दो विकेट लिया था। भाई साहब my11circle पे आपको रोजाना रोजाना आपको एक करोड़ वाला कॉन्टेस्ट दिखाई देता है, जाके खेलो भाई साहब, खेलो। और अगर मेरे रेफरेंस से डाउनलोड करोगे, अगर आपने डाउनलोड नहीं करा है तो आपको पंद्रह सौ का बोनस भी मिलेगा। वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में my11circle का लिंक दे दूंगा, डाउनलोड कर लेना। और आ, और आपको क्या फायदा सुनो, अगर आप पहली बार डाउनलोड करते हो ना तो आपको, रुको एक सेकंड बताता हूँ, अगर आप फर्स्ट टाइम डाउनलोड करते हो तो आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, रियल कैश मिलेगा deposit करने पे। दो सौ रुपया deposit करोगे दो सौ चालीस मिलेगा, पाँच सौ पे छह सौ मिलेगा, हजार पे सीधे बारह सौ मिलेगा। सोचो my11circle ऐप पे खेलो, ऊपर से twenty extra twenty percent extra cash deposit भी मिल रहा है। अब इसका फायदा उठाओ, सैटरडे है, फायदा उठाओ, खेलो। और डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कमेंट में लिंक डाल दूंगा, डाउनलोड कर लेना, ठीक है। पॉइंट टेबल की बात करते हैं। अगर पॉइंट टेबल में देखोगे डीसी जो है सिक्स पोजीशन पे है और एमआई नाइन पोजीशन पे है, मतलब छः और नौ की लड़ाई है, छः और नौ की लड़ाई है। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि भाई साहब एमआई को जीतना चाहिए आज का मैच, क्योंकि फिर चेन्नई के लिए थोड़ा सा बेहतर हो जाएगा। चेन्नई को अब तो लगातार मैच जीतना पड़ेगा, पिछला मैच चेन्नई का हार, वो हार बर्दाश्त नहीं हुआ मुझे भाई साहब। चेपॉक के वेन्यू पे चेन्नई हारना, इस बार सारे रिकॉर्ड टूट रहे हैं, सारे रिकॉर्ड। कल 260 रन बनाए थे केकेआर ने भाई साहब, उसको उसको चेस करके पंजाब जीत लिया मैच। इम्पॉसिबल को पॉसिबल कर देते हैं। इस बार क्या हो रहा है मेरे को खुद समझ में नहीं आ रहा भाई साहब, खतरनाक। इसलिए मैं बोला था बैटिंग फ्रेंडली पिच है भाई साहब, शॉर्ट बाउंड्री है, बैट्समैन को रखना। उस तरह आज बता रहा हूँ, आज भी बैटिंग फ्रेंडली है, अपने टीम में बैट्समैन को भर के रखना, जितना हो सके सारे बैट्समैन को रखना अपने टीम में, ठीक है।
क्योंकि दिल्ली कैपिटल नौ मैच में चार जीता है, पांच हारा है, और एमआई देखोगे आठ मैच खेला है, तीन जीता है और पांच हारा है, ठीक है। नेट रन रेट में देखोगे तो एमआई थोड़ा सा ऊपर है। अगर आज नेट रन रेट में एमआई हरा देता है बाय the way Delhi को, तो शायद एमआई छलांग मार देगा, ऊपर छलांग मार सकता है। खास करके मुंबई इंडियंस के लिए आज बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है एमआई के लिए। दिल्ली कैपिटल और एमआई का अगर देखोगे प्लेइंग इलेवन, तो पृथ्वी शॉ ओपनिंग करते हुए दिखाई देगा जैक फ्रेशर के साथ। उसके बाद अभिषेक पौरेल आएंगे, साई होप आएंगे, ऋषभ पंत। पिछले मैच में मैंने क्लियरली बोला था कि भाई अक्षर पटेल को कैप्टन बनाना और ऋषभ पंत को वाइस कैप्टन बनाना ग्रैंड लीग में, और आपने देखा होगा अक्षर पटेल ने समथिंग डेढ़ सौ पॉइंट दिए थे और ऋषभ पंत ने भी सब समथिंग सवा सौ पॉइंट दिया था। जिसने मेरा बात माना होगा ना, कल पता उस दिन मेरा मेगा कॉन्टेस्ट में चौदह रैंक आए थे, जिस टीम में मेरा चौदह रैंक आया था ना उस टीम में मेरा कैप्टन था पृथ्वी शॉ। काश अगर मैं अक्षर पटेल को कैप्टन उस टीम में बना देता ना तो तीन करोड़ कोई नहीं रोक पाता, क्योंकि मेरा जो टीम था ना खतरनाक टीम था, सारे मैन मैन प्लेयर था। तो भाई साहब आज भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट होगा। अक्षर पटेल तो खैर इंपॉर्टेंट होगा होगा, ठीक है, लेकिन तीस हज़ार लाइक का टारगेट दिया हूं, आप लोग होप पूरा कर दोगे तीस हज़ार लाइक। बात करते हैं कुलदीप यादव इंपॉर्टेंट होगा आज के मैच में, क्योंकि यहाँ पे स्पिनर विकेट लेके जाते हैं। बाकी देखोगे खलील अहमद देखोगे तो अगर पहले बॉलिंग करे तो रखना, सेकंड बॉलिंग में मत रखना। नॉर्किया की बात करते हैं, इसको भी सेकंड बॉलिंग में रखना। चार ओवर कौन बॉलिंग करेगा? चार, नॉर्किया भी चार, मुकेश कुमार चार, और कुलीला कुलदीप यादव चार और अक्षर पटेल चार। ये प्लेयर आपको चार चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिखाई दे। इधर से देखते हैं चार ओवर कौन करेगा। क्वाजिया चार ओवर पक्का करेगा, बुमराह चार ओवर करेगा, पीयूष चावला पक्का चार ओवर करेगा। आज नाबी भी बॉलिंग कर सकता है क्योंकि स्पिनर को हेल्प मिलता है, ठीक है। मुझे लग रहा है कि नाबी करेगा, हार्दिक पांड्या नहीं करेगा। नाबी चार ओवर बॉलिंग करेगा, हार्दिक पांड्या पे मुझे कम लग रहा है। और और कौन बॉलिंग करेगा यहाँ पे? यहाँ पे हो सकता है कि कोई अगर एक्स्ट्रा बॉलर आता है ना तो वो करेगा बॉलिंग, बाकी अगर जो अगर बचेगा तो हो सकता है कि हार्दिक पांड्या कुछ ओवर बॉलिंग करे। नुआन थुसारा हो सकता है पिछले मैच में मौका मिला था, हो सकता है इसको मिले दो ओवर बॉलिंग, दो ओवर हार्दिक पांड्या कर दे। रोहित शर्मा ईशान किशन ओपनिंग करेगा, सूर्यकुमार यादव वन डाउन, फिर आएगा तिलक वर्मा। चलिए प्लेयर के बारे में समझते हैं। दिल्ली का मैच है तो पहले दिल्ली के प्लेयर के बारे में समझते हैं। अगर हम देखते हैं सबसे पहले पृथ्वी शॉ, तो पृथ्वी शॉ का आपको बताता हूँ परफॉर्मेंस आज कैसा रहेगा। आपको बता दूं आज के मैच के लिए Prithvi Shaw trump card player होगा, ट्रम्प कार्ड प्लेयर। आज के मैच में ये परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया करके देगा, खास करके फर्स्ट इनिंग बैटिंग में। तीन मैचों से चला नहीं है, लेकिन जब भी आप हेड टू हेड देखोगे एमआई के साथ अच्छा रिकॉर्ड है, पच्चीस का एवरेज रिकॉर्ड। आज के मैच के लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर है पृथ्वी शॉ, ठीक है। स्मॉल लीग टीम में भी रखना, ग्रैंड लीग टीम में भी रखना पृथ्वी शॉ को, इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। एमआई के अगेंस्ट में सत्रह का एवरेज रिकॉर्ड है और लास्ट आईपीएल तेरह का गया था। जैक फ्रेशर की बात करते हैं, पिछले मैच में तेईस रन बना के आउट हो गया था, पूरा दुनिया का कैप्टन था, मैंने नहीं बनाया था कैप्टन, हमें फायदा मिला, लेकिन इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छा खेलता है। ओपनिंग बैटिंग करे तो टीम में लेके चलेंगे, क्योंकि देखोगे परफॉर्मेंस हर दिन अच्छा बेहतर से बेहतर होते जा रहा है, ठीक है। अभिषेक पौरेल हिटर बैट्समैन है, ये हिट एंड मिस प्लेयर है, लेकिन बहुत तेजी से रन बनाएगा या बहुत तेजी से आउट होता है। बुमराह के बॉल से अगर बच गया ना तो बच गया।
वरना बुमराह इसको चटका भी सकता है, ये चीज़ याद रखना। बुमराह अगर चटकाए, बुमराह को अगर आप कैप्टन बना रहे हो, अगर जसप्रीत बुमराह को कैप्टन बना रहे हो, फिर फ्रेशर को मत रखना, वरना फ्रेशर को आप रख सकते हो। फ्रेशर वैसे रख लेना स्मॉल लीग में, क्योंकि ओपनिंग बैटिंग करता है। अभिषेक पौरेल पिछले मैच में बैटिंग नहीं आ पाया था, लेकिन इसको इस वेन्यू पे काफ़ी एक्सपीरियंस है। हैदराबाद के साथ मैच जब था तो उस दिन बयालीस रन का पारी खेला था अभिषेक पौरेल, बढ़िया पारी खेला था। तो जीएल में लेके चलना है, ट्रम्प कार्ड प्लेयर होगा ग्रैंड लीग में, ठीक है। साई होप की बात करते हैं, ये भी ट्रम्प कार्ड प्लेयर आज मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन साई होप का क्या है, बैटिंग थोड़ा सा नीचे है, बट आपको बता दूं टेक्निकल बैट्समैन है और बैटिंग पिच पे साई होप चलता है, बट मैच है मुंबई के साथ तो थोड़ा सा सिलेक्शन कम है, इसलिए मैं स्मॉल लीग में नहीं, नहीं रख रहा हूँ। ग्रैंड लीग में एक दो टीमों में ट्राई करूंगा। बात करते हैं यहाँ पे ऋषभ पंत। ऋषभ पंत अट्ठासी रन का पारी है। ऋषभ पंत पिछले मैच में खतरनाक पारी खेला था, मैंने बोला था ना लगभग सौ या कुछ पॉइंट दिया था, क्योंकि विकेट कीपिंग भी करता है, इसलिए आज मैं इसको डायरेक्ट कैप्टन बनाया हूँ ऋषभ पंत को। आज मैं डायरेक्ट कैप्टन बनाया हूँ ऋषभ पंत को। मुझे लगा इंपॉर्टेंट होगा इस वेन्यू पे तेईस तैंतीस का एवरेज रिकॉर्ड है, एमआई के केस में तेईस का और लास्ट सीजन तीस का एवरेज गया था। विकेट कीपिंग करेगा, स्पिनर को हेल्प मिलता है तो कहीं ना कहीं आपको कीपिंग से पॉइंट देके जाएगा और बैटिंग से तो देगा देगा पॉइंट, इसलिए इंपॉर्टेंट है। ट्रिस्टन स्टब्स की बात करते हैं, पिछले बार छब्बीस रन नॉट आउट पारी खेला था, ठीक है। इस वेन्यू पे अठारह का एवरेज रिकॉर्ड है, लेकिन एमआई के केस में एक मैच खेला था, इकहत्तर रन बनाया था, ठीक है। अगर पहले बैटिंग करे दिल्ली कैपिटल, अगर पहले बैटिंग करे तो शायद मैं स्टब्स को ना भी रखूं, लेकिन अगर सेकंड बैटिंग करेगा तो ये सेकंड इनिंग बैटिंग में इंपॉर्टेंट होगा, सेकंड इनिंग बैटिंग में इंपॉर्टेंट होगा, ये याद रखना। कल ऐसे मैं प्रभसिमरन सिंह के बारे में बताया था, प्रभसिमरन सिंह के बारे में मैंने कल इस ऐसे ही बताया था। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे अक्षर पटेल। अक्षर पटेल देखोगे छियासठ रन बनाया था, साथ में एक विकेट भी लिया था भाई साहब, और काफी कैच भी लिया था अक्षर पटेल। इस वेन्यू पे बहुत बढ़िया खेलता है, ऊपर से आया था वन डाउन बैटिंग करने के लिए अक्षर पटेल, भाई साहब चौदह विकेट लिया है, चालीस का एवरेज रिकॉर्ड इस वेन्यू पे, अच्छा खासा परफॉर्मेंस है। आज भी इसको अपनी टीम में लेके चलना, आज भी अपने टीम में लेके चलना, बिल्कुल ड्रॉप मत करना। और चाहो तो सीबीसी का भी आप ऑप्शन ले सकते हो, क्योंकि ये दिल्ली के पिच पे अच्छा हमेशा अच्छा खेलता है हमेशा। और एमआई के केस में तेईस का एवरेज रिकॉर्ड है, बीस मैच में चौदह विकेट लिया है और लास्ट सीजन अट्ठाईस का एवरेज रिकॉर्ड गया था। मुकेश कुमार की बात करते हैं, एमआई के केस में विकेट लेता है मुकेश कुमार, लेकिन आपको बता दूं आज के मैच में मुझे लग रहा है कि मुकेश कुमार फ्लॉप जाएगा, ठीक है। अगर लेगा भी तो एक विकेट लेगा, इसलिए मैं फ्लॉप ही बोल रहा हूँ। एनरिक नॉर्किया की बात करते हैं, सेकंड इनिंग में विकेट लेगा, फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप जाएगा। ये सेकंड इनिंग में विकेट लेगा, ठीक है, एनरिक नॉर्किया सेकंड इनिंग में विकेट लेगा, ये सेकंड इनिंग में विकेट लेगा, फर्स्ट इनिंग में ये फ्लॉप जाएगा एनरिक नॉर्किया, उतने खास परफॉर्मेंस नहीं करेगा। रिकॉर्ड की बात करते हैं, सात मैच में इस वेन्यू पे छह विकेट लिया और एमआई के केस में आठ मैच में नौ विकेट लिया, तो एवरेज रिकॉर्ड है, ठीक है। आप देखोगे तो वैसे एवरेज परफॉर्मेंस भी कर रहा है। Kuldeep Yadav left arm china number bowler, यहाँ पे स्पिनर को पूरे हेल्प मिलता है, हर मैच में दो दो विकेट लेके दे रहा है। एमआई के अगेंस्ट में नौ मैच में सात विकेट लिया है और इस वेन्यू पे तेरह मैच में चौदह, मुझे लग रहा है कि एक से प्लस विकेट लेके देगा, तो टीम में रखना। खलील अहमद पहले बॉलिंग करेगा, अगर एमआई पहले बैटिंग करे तो रखेंगे, सेकेंड इनिंग में मैं मैं नहीं रखूंगा खलील अहमद को, ठीक है, क्योंकि दो मैचों से देखोगे फ्लॉप चल रहा है और इस वेन्यू पे बहुत ही बुरा रिकॉर्ड है, बहुत ही मुझे फ्लॉप ही दिखाई दे रहा है आज भी, क्योंकि एमआई के साथ मैच है तो आज भी फ्लॉप ही खलील खलील दिख रहा है। बाकी बेंच प्लेयर में देखोगे तो ओसवाल है, कुमार कुशागरा है, उसके बाद परवीन दुबे है। परवीन दुबे एक मैच खेला था लास्ट सीजन, एक विकेट लिया था। कुशागरा बैटिंग अच्छा कर लेता है। ओसवाल की बात करते हैं, इसका बॉलिंग बैटिंग नहीं आ पाता। असदुल की बात करते हैं तो इसका एवरेज रिकॉर्ड है डोमेस्टिक लेवल में। स्वास्तिक चिकारा, इसका भी एवरेज रिकॉर्ड है। डेविड वार्नर खेला तो दिल्ली के पिच पे हमेशा अच्छा बैटिंग करता है। मैंने कल जैसे ब्रेस्टो के बारे में बताया था, जॉनी ब्रेस्टो इंपॉर्टेंट होगा, जब भी मैं बोला था खेलेगा तो अपनी टीम में कंफर्म रख लेना, है ना। तो उसी तरह डेविड वार्नर अगर आप देखोगे ना, डेविड वार्नर चौंतीस का एवरेज रिकॉर्ड इस वेन्यू पे, काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है डेविड वार्नर का, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। तो जब भी खेले अपने टीम में डेविड वार्नर को कंफर्म रखना है, स्मॉल लीग में भी, ग्रैंड लीग में सीबीसी भी बना सकते हो वार्नर को। रिकी भुई को मौका मिला था लेकिन ज़्यादा कुछ किया नहीं था, डोमेस्टिक लेवल में अच्छा परफॉर्मेंस है। मिचेल मार्क्स अवेलेबल ही नहीं है, अगर खेलेगा तो भाई साहब बहुत बढ़िया प्लेयर है, इसको तो आंख बंद करके कैप्टन ही बनाना। उसके बाद रासिक सलाम की बात करते हैं, ये डोमेस्टिक लेवल में अच्छा परफॉर्मेंस किया है। Ishant Sharma right arm middle fast bowler है, चौदह मैच में सत्रह विकेट लिया इस वेन्यू पे, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, पंद्रह मैच में सोलह विकेट। ललित यादव चौदह मैच में छः का एवरेज रिकॉर्ड है। रिचर्डसन की बात करते हैं, इसका अगर देखोगे तो वही एक एक दो दो विकेट का रिकॉर्ड है। सुमित कुमार का कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। अब हम लोग बात कर लेते हैं मुंबई के जो प्लेयर है उसके बारे में समझते हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर देखोगे रोहित शर्मा, और मुंबई का जो कलर कॉम्बिनेशन है मुझे बहुत मज़ा आता है, क्योंकि मैं रेड पेंसिल चलाता हूँ ना, लिखने में भी मज़ा आता है। रोहित शर्मा की बात करते हैं, रोहित शर्मा देखोगे लास्ट में छः रन बना पाया था और आपको क्लियरली बताया था रोहित शर्मा कि आरआर के जो ग्राउंड है ना, जयपुर में रोहित शर्मा नहीं चलता है, जयपुर का ग्राउंड में रोहित शर्मा का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, फ्लॉप जाएगा। रोहित शर्मा और ईशान किशन दोनों फ्लॉप जाएगा और दोनों को ट्रेंट बोल्ट या तो संदीप शर्मा आउट कर सकता है। और ऐसे ही हुआ था, हुआ था या नहीं हुआ था बताओ? उस दिन तो भाई साहब सब लोग ग्रैंड ग्रैंड लीग में फायर किया था सब लोगों ने। तो इस बात पे एक लाइक बनता है, सबसे पहले तीस हजार लाइक कंप्लीट करो आप लोग, ठीक है। रोहित शर्मा आज के मैच में चलेगा नहीं चलेगा? बिल्कुल चलेगा, स्मॉल लीग टीम में लेके चलेंगे भाई साहब, परफॉर्मेंस अच्छा है, वैसे भी दिल्ली के अगेंस्ट में अच्छा खेलता है, तैंतीस का एवरेज रिकॉर्ड है दिल्ली के अगेंस्ट में, इस वेन्यू पे चौंतीस का एवरेज रिकॉर्ड है और अभी हर मैच में बढ़िया कर रहा है। लास्ट मैच इसलिए अच्छा नहीं किया था क्योंकि वहाँ पे बैटल ही ऐसा था, ट्रेंट बोल्ट और संदीप शर्मा दोनों के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, इसलिए मैंने अपनी टीम में ड्रॉप, अगर ड्रॉप करने आपको बोला था सारे ग्रैंड लीग टीमों में, मेरे सारे ग्रैंड लीग टीमों में रोहित शर्मा ड्रॉप थे, ईशान किशन भी ड्रॉप था। आज लेके चलेंगे, आज इंपॉर्टेंट रहेगा, दिल्ली के साथ मैच है ना तो इंपॉर्टेंट है। ईशान किशन की बात करते हैं, आज के मैच में मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ईशान किशन को आज के मैच में जीएल टीमों में कैप्टन बनाना चाहिए, मुझे लग रहा है। इस वेन्यू पे अगर देखोगे रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, दस का एवरेज रिकॉर्ड है, बट अगर देखोगे दिल्ली के अगेंस्ट में बहुत बढ़िया खेलता है, पचास का एवरेज रिकॉर्ड है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि जीएल टीम में आज ईशान किशन को कैप्टन बनाना चाहिए, क्योंकि पूरा दुनिया अच्छा खेल रहा है। तो ईशान किशन भी सोच रहा होगा भाई साहब एक दिन मैं भी सेंचुरी मार के देखता हूँ। तो ईशान किशन के बल्ले से सेंचुरी निकला नहीं है, क्या पता आज सेंचुरी निकल जाए ईशान किशन के बल्ले से। और मुझे लग रहा है कि क्या पता आज सेंचुरी निकल भी सकता है ईशान किशन के बल्ले से। तो कैप्टन बना बना सकते हो ग्रैंड लीग में, सबको टीम में तो रखेगा लेकिन कैप्टन नहीं बनाएगा। अगर आप कैप्टन बना दोगे ना तो ग्रैंड लीग वन साइड जीत सकते हो, ये याद रखना थोड़ा सा, ठीक है। हाँ दोस्तों, तो सूर्य कुमार यादव के बारे में बता रहे थे। सूर्य कुमार यादव पिछले बार मेरे सारे टीमों में था, तो बस यहीं पे मेरा ग्रैंड लीग मिस हो गया था, वरना मेरी टीम में तिलक वर्मा और निहाल वडेरा, जबकि दोनों का सिलेक्शन देखोगे ना, तिलक वर्मा का भी चालीस परसेंट सिलेक्शन था और निहाल वडेरा का तो सात छः या सात परसेंट सिलेक्शन था, सारे टीमों में था। बस वही बात है, सूर्य कुमार यादव ने थोड़ा सा वहाँ पर उसके कारण हो गया था प्रॉब्लम, लेकिन वही बात है, कोई कई बार गलत शॉट लगाने के चक्कर में आउट हो जाते हैं। बाकी ईशान किशन रोहित शर्मा के बारे में तो हमको पता था कि दोनों फ्लॉप होगा, बट रोहित सूर्य कुमार यादव के बारे में पता नहीं था कि फ्लॉप होगा। बट आज के मैच में ये तीनों चलेगा, रोहित शर्मा भी चलेगा, सूर्य कुमार यादव भी चलेगा, ईशान किशन भी चलेगा, तिलक वर्मा भी चलेगा, चारों इंपॉर्टेंट है आज के मैच में, चारों इंपॉर्टेंट है। बाकी फिर बात करते हैं हार्दिक पांड्या। हार्दिक पांड्या देखोगे पिछले मैच में दस रन बनाया था और जीरो विकेट। आज मुझे लग रहा है हार्दिक पांड्या का बैटिंग तो आएगा लेकिन उतने खास परफॉर्मेंस नहीं करेगा, एवरेज परफॉर्मेंस करके देगा, ठीक है, क्योंकि बॉलिंग मुझे नहीं लगा कि आज के मैच में हार्दिक पांड्या करेगा। और सात मैच खेला यहाँ पे देखोगे सिर्फ दो विकेट लिया, सोलह का एवरेज रिकॉर्ड है। दिल्ली के अगेंस्ट में अठारह मैच में बाईस का एवरेज रिकॉर्ड है, छह विकेट लिया, ठीक है हार्दिक पांड्या। तो एवरेज रिकॉर्ड देके जाएगा। ड्रॉप करना चाहते हो ग्रैंड लीग में कर सकते हो, ड्रॉप ग्रैंड लीग में। टिम डेविड का बैटिंग आने का बहुत कम चांस है, रिकॉर्ड अच्छा नहीं है और इस वेन्यू पे। और अगर पहले अगर by the way Delhi batting करे, पहले दिल्ली बैटिंग करे तो अगर ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो टिम डेविड को जीएल में, लेकिन मुझे लग रहा है कि बैटिंग नहीं आएगा। निहाल वडेरा का भी मुझे नहीं लग रहा कि बैटिंग आएगा। पिछले मैच में इस सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, ईशान किशन तीनों फटाफट आउट हो गया था, इसलिए निहाल वडेरा का बैटिंग आया था। लेकिन अगर आ गया ना तो भाई साहब फिर से ये फायर कर देगा। तो अगर आप अपने टीम में दोनों को ड्रॉप कर रहे हो, ईशान किशन, रोहित शर्मा, आपको लग रहा है किसी कारण दोनों फ्लॉप होगा, तो निहाल वडेरा को वडेरा को फिर से रखना, वरना ड्रॉप कर सकता हूँ। मोहम्मद नाबी आज बॉलिंग करेगा पक्का, ट्रम्प कार्ड प्लेयर होगा नाबी, ट्रम्प कार्ड प्लेयर होगा आज पक्का बॉलिंग करेगा, क्योंकि स्पिनर को यहाँ पे अच्छे खासे विकेट मिलता है। दो मैच में दो विकेट लिया, सत्रह का एवरेज रिकॉर्ड है आपका। आज ग्रैंड लीग के लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर होगा मोहम्मद नाबी का सिलेक्शन बहुत कम होगा, देख लेना, ध्यान देना, रख लेना इसको टीम में। बाकी बात करते हैं पीयूष चावला के बारे में। Right arm off break bowler है, आज ये भी अपने आप को प्रूव करके दिखाएगा, क्योंकि दिल्ली के अगेंस्ट में जब भी खेला है चौबीस मैच में छब्बीस विकेट लिया है, दस मैच में ग्यारह विकेट लिया, तेरह मैच में बारह विकेट लिया, बहुत अच्छा खासा रिकॉर्ड है पीयूष चावला, ठीक है। Right arm leg break bowler है, इंपॉर्टेंट होगा आज के मैच में पीयूष चावला। जसप्रीत बुमराह की बात करते हैं। बुमराह अगर देखोगे तो ये मुझे लग रहा है कि तब विकेट लेगा जब मुंबई पहले बैटिंग करे। अगर मुंबई एमआई अगर पहले बैटिंग करा ना तो आज मुझे लग रहा है कि बुमराह दो से प्लस विकेट लेके दे सकता है। लेकिन अगर पहले दिल्ली बैटिंग करे तो मुझे लग रहा है कि बुमराह शायद एक विकेट ले, एक हाँ बस एक से एक या एक दो भी विकेट ले सकता है, लेकिन मैं कैप्टन वाइस कप्तान नहीं बनाऊंगा। कैप्टन वाइस कप्तान तब बनाना जब जब एमआई बैटिंग फर्स्ट करे। कॉर्जिया आज के मैच में ट्रम्प कार्ड प्लेयर होगा, ट्रम्प कार्ड प्लेयर। लोग इनको ड्रॉप कर रहा है, लेकिन आपको बता दूं ये दो से प्लस विकेट लेके देगा, बुमराह से ज़्यादा विकेट लेगा आज कॉर्जिया, क्योंकि देखो यहाँ पे दिल्ली के अगेंस्ट में एक मैच खेला था, चार विकेट लिया था। और बुमराह के बॉल को क्या होता है कि बैट्समैन रन नहीं बनाता, इसके बॉल को संभल संभल के खेलता है और उसका फायदा मिल जाता है कॉर्जिया को। देखना बुमराह क्या करेगा, बॉलिंग करने आएगा, इसके ओवर में चार रन बनेगा, पाँच रन बनेगा, और फिर कॉर्जिया के बॉल को मारने के चक्कर में कॉर्जिया को ज़्यादा विकेट मिल जाता है। तो इसलिए आज कॉर्जिया इंपॉर्टेंट होगा। जीएल में कैप्टन भी बनाना आज, कम से कम दो तीन टीमों में जरूर कैप्टन बनाना, ठीक है। आगे अर्जुन तेंदुलकर है जो कि सचिन तेंदुलकर का बेटा है। अब अगर देखो पिछले मैच में मौका नहीं मिला था, इस बार मिल नहीं रहा मौका क्योंकि इस बार अच्छा नहीं खेल रहा है टीम। आकाश मडवाल ये हमेशा अच्छा करता है, लास्ट सीजन आठ मैच में चौदह विकेट लिया था, लेकिन इस सीजन में पता नहीं परफॉर्मेंस नहीं अच्छा कर रहा। खेले तो देख लेना, स्लोअर बॉलर है, विकेट मिल सकता है। और शिवालिक शर्मा देखोगे तो इसका डोमेस्टिक लेवल में अच्छा खासा बैटिंग है, एक सौ अट्ठासी का एवरेज रिकॉर्ड है। डेवाल्ड ब्रेविस अगर प्योरली प्योरली तरीके से बैटिंग फ्रेंडली पिच हो तो इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आ सकता है, अगर इंपैक्ट में दिखे तो। कुमार कार्तिकेयन की बात करते हैं, आठ मैच में पांच विकेट। नुवन थुसारा अगर देखोगे तो इसका रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक है, रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, पांच विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, लेकिन पिछले अगर देखोगे इसकी पिटाई भी बहुत ज़्यादा होता है। लुकवुड की बात करते हैं, आ, उसका कोई खास रिकॉर्ड नहीं है। सैम्स की बात करते हैं, सैम्स मुलानी जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, अगर खेला तो इसका रिकॉर्ड अच्छा है, दो दो तीन तीन विकेट भी लिया है। नमन धीर की बात करते हैं, बैटिंग अच्छा कर लेता है। श्रेयस गोपाल की बात करते हैं, श्रेयस गोपाल दो मैच में तीन विकेट, आठ मैच में आठ विकेट, ठीक है। श्रेयस गोपाल देखते हैं आज खेलेगा नहीं खेलेगा, खेल भी सकता है, right arm leg break bowler है। स्पिनर अगर खेला तो स्पिनर को विकेट मिलता है, पक्का रख लेना, ट्रम्प कार्ड प्लेयर होगा श्रेयस गोपाल, ठीक है। रमायो सेफर्ट शायद ये ना खेले क्योंकि ऑलराउंडर है। आ, विष्णु विनोद की बात करते हैं, ये देखोगे तीन मैच में सैंतीस, बारह का एवरेज रिकॉर्ड है। मफाका तो खेलेगा नहीं, एक मैच में खेला, इसकी इतनी धुनाई हुआ तो खेलेगा नहीं। बाकी हम लोग बात कर लेते हैं एक बार प्लेयर बैटल। देखो ध्यान से समझना, प्लेयर बैटल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वार्नर अगर खेला तो उसको पीयूष चावला ने दो बार आउट किया है और जसप्रीत बुमराह ने दो बार आउट किया है, लेकिन पीयूष चावला की पिटाई भी बहुत ज़्यादा किया है। पृथ्वी शॉ को पीयूष चावला ने दो बार आउट किया है, लेकिन पिटाई किया है पृथ्वी शॉ ने। अक्षर पटेल को बुमराह ने तीन बार आउट किया, बहुत बुरी तरीके से आउट किया। अक्षर पटेल बुमराह के खिलाफ फंस जाता है। ऋषभ पंत को जसप्रीत बुमराह ने चार बार आउट किया, इसने भी बहुत बुरी तरीके से आउट किया है। रोहित शर्मा को नॉर्किया ने दो बार, दो बार ईशांत शर्मा ने और अक्षर पटेल ने तीन बार आउट किया है। वहीं हार्दिक पांड्या अगर देखोगे वहां पे खलील अहमद ने तीन बार आउट किया। हाँ, खलील अहमद ने हार्दिक पांड्या को बहुत बुरी तरीके से आउट किया। मेरा Prediction सुन लो, एमआई का जीतने का चांस सत्तर परसेंट है। एमआई के फेवर में टीम बनाओगे तो ये मैच जीतोगे। कल ये वाला मेरा Prediction सही नहीं गया था, मुझे लगा था कि कोलकाता जीतेगा वन साइडेड, बट दो सौ साठ रन बनाने के बावजूद भी कोलकाता हार गया। तो अनप्रिडिक्टेबल मैच था, कोई नहीं सोच सकता था कि वो उतना बड़ा टारगेट भी चेज किया जा सकता है।
ऋषभ पंत की बात करते हैं। ऋषभ पंत आज के मैच में 50 से प्लस मुझे लग, लग रहा है रन बना के देगा, 50 से प्लस पॉइंट देके जाएगा। जीएल स्मॉल लीग टीम में कैप्टन बना सकते हो। रिस्की पिक में पृथ्वी शॉ इंपॉर्टेंट होगा आज के मैच में, 40 से प्लस पॉइंट देके जाएगा। अक्षर पटेल आज आपको 40 से प्लस पॉइंट देके जाएगा। कुलदीप यादव आज आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। एमआई की तरफ से ईशान किशन, ठीक है, अगर आज के मैच में ट्रंप कार्ड प्लेयर होगा, जीएल में जरूर कैप्टन बनाए ईशान किशन, ठीक है। उसके बाद तिलक वर्मा भी आज के मैच में इंपॉर्टेंट होगा। सूर्य कुमार यादव 50 से प्लस पॉइंट देके जाएगा। रोहित शर्मा का 50-50 कॉल है, रोहित शर्मा पे मुझे 50-50 कॉल लगा सेकंड इनिंग में। अगर सेकंड इनिंग में, फर्स्ट इनिंग में मुझे लगा खेलेगा, अच्छा खेलेगा, सेकंड इनिंग में परफॉर्मेंस। जसप्रीत बुमराह 2 विकेट लेगा। और रिस्की पिक में कॉर्जिया आज इंपॉर्टेंट होगा, 2 से प्लस विकेट लेके जाएगा, कॉर्जिया मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। चलिए भाई टीम बना लेते हैं। अगर विकेट कीपिंग में देखोगे ईशान किशन है मेरे टीम में और ऋषभ पंत है मेरे टीम में, 2 विकेट कीपर है, ठीक है। दोनों विकेट कीपर को क्यों रखा हूँ, सिंपल सिंपल बता। देखो ईशान किशन देखोगे ना, ईशान किशन 3-4 मैचों, मैचों से परफॉर्मेंस किया नहीं है। दिल्ली के पिच पे क्या होता है, रन अच्छा खासा बनता है। आपने पिछले मैच भी देख देख लिया होगा, उसके पिछला मैच भी देखा होगा, हैदराबाद ने जब बैटिंग किया था यहाँ पे दो सौ छियासठ रन का पारी खेला था। तो ईशान किशन 2-3 मैचों से चला नहीं है, ऊपर से विकेट कीपिंग भी करता था। आज मुझे लग रहा है कि ये अब आज अच्छा करते हुए दिखाई देगा। और मैं तो जहाँ तक बोलूँगा जीएल में इसको कैप्टन भी बना, बना सकता हूँ। मुझे लग रहा है ईशान किशन के बल्ले से आज 50 तो निकलेगा निकलेगा, हो सकता है कि सेंचुरी भी निकल जाए। मैं तो ग्रैंड लीग में ईशान किशन को कुछ टीमों में जरूर कैप्टन बनाऊंगा, कम से कम दो तीन, तीन टीमों में जरूर बनाऊंगा कैप्टन, ठीक है। ऋषभ पंत है, ऋषभ पंत जो जिसको मैं अपने स्मॉल लीग टीम में कैप्टन बनाया हूँ क्योंकि इस पिच पे बढ़िया खेलता है। मैंने पिछले मैच में भी ऋषभ पंत को वाइस कप्तान और अक्षर पटेल को कैप्टन बनाने के लिए बोला था ग्रैंड लीग में, और जिसने ये फॉलो किया होगा उसका ग्रैंड लीग में क्या रैंक आया होगा, शायद 8 रैंक आया था शायद, जो मेगा कॉन्टेस्ट सबसे बड़ा जो मेगा कॉन्टेस्ट है ना उन 49 वाला, उसमें 8 रैंक आया था। और जब पहले स्टार्टिंग जब आईपीएल हुआ था तो 11 करोड़पति था, काश 11 करोड़पति होता तो बंदा वो, वो बंदा भी करोड़पति होता आज, लेकिन उसका किस्मत में नहीं था, 2 लाख आया 49 रुपीज़ लगा के। तो भाई साहब सबसे पहले आपको बताता हूँ, आज 30,000 का लाइक का टारगेट दिया हूँ, एक लाइक कर दो फटाफट और हमारे Telegram से जुड़ जाओ। Telegram का लिंक वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा, जहाँ पे आपको फाइनल टीम मिलेगा, फुल टीम मिलेगा, पिच रिपोर्ट मिलेगा, प्लेइंग 11 भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, ग्रैंड लीग का भी टीम मिलेगा। Telegram का लिंक इस वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा, जैसे क्लिक करोगे डायरेक्ट हमारे Telegram पर पहुंच जाओगे, वरना सर्च कर सकते हो at the rate Kumar five zero eight T F C, तो आपको दो लाख चौरासी हज़ार का Telegram चैनल दिखाई देगा, उसमें जाके ज्वाइन हो जाना। देखो बैटिंग सेक्शन में मैं तिलक वर्मा को रखा हूँ, रोहित शर्मा और सूर्यकुमार यादव को वाइस कप्तान बनाया हूँ, ठीक है। जैक फ्रेशर और पृथ्वी शॉ, अक्षर पटेल। बॉलिंग सेक्शन में देखोगे मैं स्पिनर को रखा हूँ कुलदीप यादव, कॉर्जिया रखा हूँ, बुमराह रखा हूँ। जहां तक कि पीयूष चावला खेले तो मैं आज अपनी टीम में पीयूष चावला को भी रखना चाहूंगा। किसके जगह, तो किसी भी प्लेयर को ड्रॉप करके मैं पीयूष चावला को ले सकता हूँ, जैसे जैक फ्रेशर को ड्रॉप करके मैं पीयूष चावला के साथ जा सकता हूँ, ठीक है। मैं एक रिस्क ले सकता हूँ यहाँ पे। कैप्टन देखो मैंने ऋषभ पंत को क्यों बनाया आपको बता दिया कि विकेट कीपिंग भी करेगा और बैटिंग आज कंफर्म आएगा, क्योंकि एमआई के साथ मैच है तो बैटिंग कंफर्म आएगा, तो विकेट कीपिंग भी करेगा और बैटिंग तो बढ़िया कर, कर रहा है इस बार फॉर्म में है। वाइस कप्तान सूर्यकुमार यादव को बनाया हूँ, ठीक है।
बाकी साहब, बाकी आपको बताता हूँ, एक ग्रैंड लीग टीम बना के आपको दिखाता हूँ, सिखाता हूँ, लेकिन इसके पहले तीस हज़ार लाइक का टारगेट दिया हूँ तो एक लाइक कर देना और हमारे Telegram से जुड़ जाना, क्योंकि वहाँ पे पिच रिपोर्ट, प्लेइंग 11 आपको सब कुछ देता हूँ। इंपैक्ट प्लेयर कौन आएगा, पिच का फोटो, फोटो के साथ ऑडियो मैसेज, उसके बाद आपको लिख के भी देता हूँ, समझाता हूँ। तो Telegram का लिंक वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा, जैसे क्लिक करोगे डायरेक्ट हमारे Telegram पे पहुँच जाओगे। दो लाख चौरासी हज़ार लोग दिखेगा, उसमें जाके ज्वाइन हो जाना। वरना सर्च भी कर सकते हो Kumar508 TFC, जिसमें कि दो लाख चौरासी हज़ार Telegram चैनल दिखा दिखाई देगा। बिना स्पेस डाले हुए ये सर्च करना, आपको इतना का Telegram चैनल दिखाई देगा, उसमें जाके ज्वाइन हो जाना, ठीक है, जहाँ पे फाइनल टीम मिलेगा। और मैं लाइव आऊँगा डेढ़ बजे, लाइव डेढ़ बजे लाइव में भी जुड़ जाना। चलो एक ग्रैंड लीग टीम बनाते हैं। अगर ग्रैंड लीग देखोगे, मैं ग्रैंड लीग में क्या करूँगा सिंपल से बताया। देखो आज एमआई को जिताऊंगा मैं, एमआई को जिताऊंगा तो कहीं ना कहीं मैं जैक फ्रेशर को ड्रॉप कर दूंगा, ठीक है, और, और हम किसको, बुमराह को ड्रॉप कर दूंगा। अब बुमराह को क्यों ड्रॉप करूंगा मैं बताता हूँ। ग्रैंड लीग में मैं इसलिए बुमराह को ड्रॉप करूंगा क्योंकि यहाँ पे स्पिनर को ज़्यादा हेल्प मिलता है, बुमराह के बॉल को मारना नहीं चाहेगा कोई भी प्लेयर, तो हम बुमराह से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए पीयूष चावला हो जाएगा, क्योंकि स्पिनर को विकेट मिलता है। और नाबी को भी कहाँ कहीं हो सकता है मैं नाबी को भी ट्राई कर सकता हूँ। नाबी को किसकी जगह ट्राई करूँगा, हो सकता है मैं तिलक वर्मा की जगह ट्राई कर लूँ, नाबी को तिलक वर्मा की जगह कर सकता हूँ नाबी को ट्राई, बट फिलहाल हम अपनी टीम में बुमराह की जगह पीयूष चावला को रख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे टीम में पीयूष चावला आ गया और जैक फ्रेशर के जगह, हाँ जैक फ्रेशर, बुमराह के जगह पीयूष चावला आ गया। जैक फ्रेशर के जगह हम अपनी टीम में किसको रख लेंगे, या तो नाबी को रख लेंगे, चलो नाबी, नाबी रख लेंगे, ठीक है। अब हम कैप्टन किसको बनाएंगे, ईशान किशन को कैप्टन ग्रैंड लीग में। और वाइस कप्तान किसको बनाएंगे, वाइस कप्तान मैं बनाऊंगा कॉजिया को, क्योंकि बुमराह के बॉल को मारेगा नहीं, कॉजिया को ज़्यादा विकेट मिलेगा, ठीक है। तो ये मेरा ग्रैंड लीग टीम होगा। ये ग्रैंड लीग टीम देखना काम भी आ सकता है, काम आ सकता है, एक बार ऐसे बना के देखना ग्रैंड लीग में। बाकी फाइनल टीम मैं Telegram पे दूंगा, Telegram का लिंक इस वीडियो को पहले कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा, क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब लोग पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, Telegram में अगर आप जाओगे ना तो Telegram का लिंक फर्स्ट कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा, Telegram का नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, ठीक है। और पहले पिन अप कर लेना, पहले फर्स्ट पिन करके रखना ताकि सबसे पहले आपको हमारा Telegram चैनल दिखाई दे। मिलते हैं ना स्टूडियो में, जय हिंद, वंदे मातरम।
इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया जिम्मेदारी से और अपने जोखिम पर खेलें।